यूटिलाइजेशन में जो सबसे पहला चैप्टर होगा that is what, that is illumination. हम इल्यूमिनेशन क्रिएट कर रहे हैं with the help of what, electrical sources, with the help of electrical sources, that is what, that is illumination. अगर इसको हम डिफाइन करें क्या होता है इल्यूमिनेशन, तो देखो जरा, इल्यूमिनेशन इज अ फिनोमिना। कब? जब लाइट किसी सरफेस पे गिरता है तो इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इल्यूमिनेशन। डन। अब ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर, इसको समझने के लिए पहले अपन टर्म समझते हैं। तो कुछ तो क्या है ये टर्म्स जब आप समझ करके फ्री होगे तब आपको इल्यूमिनेशन का एग्जैक्ट मतलब समझ में आ जाएगा। ठीक है, जब ये टर्म समझ के फ्री हो गए आप, मतलब एक बार पहले अपन सिर्फ नाम देख लेते हैं क्या क्या है। Plane angle, solid angle, luminous flux, illuminations, luminous intensity. उसके अलावा mean horizontal candle power, M H C P, ठीक है ना, M S C P, mean spherical candle power, ठीक है, mean hemisphere, hemispherical candle power, M H S C P, luminance या फिर ब्राइटनेस और लैंप इफिशियंसी। इसके अलावा कुछ फैक्टर्स भी होते हैं जैसे utilization factor, maintenance factor, depreciation factor, waste light factor, reflection factor. इसके अलावा absorption factor, reduction factor, beam factor, space to height ratio and glare. जब हम इतने टर्म्स को, हर एक टर्म्स को इंडिविजुअली देखेंगे, उसको समझेंगे, उसके यूनिट पे काम करेंगे, ठीक है, और उसके फॉर्मूले पे काम करेंगे, तो जब ये सारी चीज़ें कंप्लीट होंगी तब कहीं ना कहीं आपको इल्यूमिनेशन का असली मतलब समझ में आ जाएगा। ठीक है, स्टार्ट किया जाए एक एक करके। ठीक है, एक बार फिर से देख लेते हैं क्योंकि टर्म्स बहुत ढेर सारे हैं, ठीक है ना, और इसको एक साथ या फिर सारी बातें दिमाग में रखने का एक ही तरीका है कि आपको इंडिविजुअल चीज़ों को विजुअलाइज करना पड़ेगा, इमेज बनानी पड़ेगी। अदरवाइज बीस एक साथ याद नहीं होंगे आपको। अगर आप ऐसा, आपको ऐसा लगता है कि मैं रट लूँगा तो नहीं होगा, मतलब फिर वही प्रॉब्लम आएगी कि एक बार पढ़ोगे दो हफ्ते बाद सब साफ हो जाएगा। ठीक है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, हर एक डिफिनीशन का एक इमेज क्रिएट करना पड़ेगा। कोशिश वो पूरी रहेगी मेरी, ठीक है ना, कि यहाँ पे, यहाँ के थ्रू या फिर ऐसे इमेजिन करवा के वो इमेज क्रिएट करवा दूँ, ठीक है ना। तो इमेज क्रिएट करना पड़ेगा, आपको भी एफर्ट डालना पड़ेगा कि एक्चुअली बोलना क्या चाह रहा है, समझना पड़ेगा, ठीक है, समझने की कोशिश करनी पड़ेगी। डन। तो plane angle, solid angle, luminous flux, illuminations, luminous intensity, इसके बाद M H C P, M S C P, M H S C P, luminance, brightness, lamp efficiency, इसके बाद utilization factor, maintenance factor, depreciation factor, waste light factor, reflection factor, absorption factor, reduction factor, beam factor, space to height ratio and glare, ठीक है ना। तो चलो फिर एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो the first one is plane angle, लिखिए first one is plane angle, और पहले समझेंगे फिर लिखेंगे, ठीक है। इन्हीं की मतलब मैं समझा रहा हूं और आप लिख रहे हो, क्योंकि ये चीजें ऐसी है ना कि आपको लगेगी कि आसान है, बट एक्चुअली इसको रिटेन करना टफ है। अभी लिख लोगे शायद समझ में भी आ जाए, बट बाद में चीजें भूल जाएंगी, इसलिए इमेज बनाना जरूरी है, ठीक है। खैर, तो क्या है, सबसे पहला टर्म है हमारा प्लेन एंगल। एक्चुअली हमारे लिए इंपॉर्टेंट सॉलिड एंगल है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट सॉलिड एंगल है, बट प्लेन एंगल को इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि सॉलिड एंगल अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है ना। चलिए तो देखो जरा, प्लेन एंगल है क्या, सिंपल, अभी डेफिनेशन पे मत जाओ। एक सर्कल है, एक सर्कल है, आपने दो बेसिकली यहां पे क्या किया, लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है, दो लाइन ड्रॉ कर दी ऐसे सेंटर से रिलेट करते हुए। अब ये दोनों लाइन ऑब्वियस सी बात है क्या बनाएंगी, एक आर्क बनाएंगी। ये दो लाइन कनेक्ट करिए, ये क्या बनाएंगी, एक आर्क बनाएंगी। और ये जो आर्क है इस सेंटर पे कुछ ना कुछ एंगल बनाएगा, बोलो हाँ या ना। ये दोनों, ये जो आर्क है, ये वाला आर्क ये सेंटर पे क्या बनाएगा, एंगल बनाएगा। इसी एंगल को क्या बोलते हैं, प्लेन एंगल। सिंपल, ठीक है क्या। दो लाइनें और दोनों लाइन के बीच में, दोनों लाइनें के बीच में क्या है, गुड मॉर्निंग। तो ये आर्क बनाएंगी और यही आर्क बेसिकली क्या बनाएगा, एंगल सेंटर पे। तो इसी को क्या बोलेंगे, बेसिकली प्लेन एंगल, ठीक है, इसी को क्या बोलेंगे, प्लेन एंगल। डन, ओके। अब क्या रिलेशन होता है, क्या रिलेशन होता है अगर हम उसको देखें तो देखो आपने पढ़ा होगा basically, arc is equal to क्या होता है, रेडियस इनटू एंगल, ठीक है, एंगल इनटू रेडियस, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो एंगल है ना, that is actually plane angle, that is actually plane angle, ठीक है क्या। ये आर्क मतलब क्या, आर्क की लेंथ ना, आर्क की लेंथ। अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा है तो जैसे आपसे अगर मैं ये पूछूँ कि चलो इसको ओपन करते हैं, इसको ओपन करके एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगी, बोलो हाँ या ना। तो वो जो स्ट्रेट लाइन बनेगी ना, वो बेसिकली उसका लेंथ बता सकते हो क्या, व्हाट इज लेंथ। तो आप क्या करो, आप लेंथ बताना है, आर्क लेंथ ही इसको ज्यादा सही से क्या बोल सकते हो आप, आर्क लेंथ। अब देखो इसको मैंने ओपन करके इसे ओपन कर दिया, एक बात बताओ ये पूरा सर्कल कितना एंगल बनाएगा, 360, मतलब 2 पाई, कितना बनाएगा 2 पाई, तो कितना हो गया 2 पाई इंटू रेडियस क्या है आर, 2 पाई आर। पढ़ते तो हो हमेशा ना कि किसी सर्कल का जो पेरीफेरी लेंथ है पूरा वो कितना होता है 2 पाई आर ना, क्यों होता है समझ में आया क्या, ठीक है। 2 pi is what total angle and R is what radius. अब इसी तरीके से अगर मुझे थोड़ा सा कोई पूछ रहा है that is theta d theta, जैसे अगर यहाँ से एंगल पूछा जाए तो क्या बोलोगे, arc length upon radius, arc length upon radius. तो arc length is what D S, radius is R, तो d theta is equal to D S by R, ठीक है क्या। What is the unit of plane angle, what is the unit of plane angle, तो सिंपल रेडियन। आई बस समझ में, unit of plane angle is what, तो that is radian, that is radian, ठीक है। जैसे अपन ओमेगा पढ़ते हैं ना तो उसको क्या बोलते हैं, रेडियन पर सेकेंड, तो दैट इज एंगुलर वेलोसिटी ना, एंगुलर वेलोसिटी। खैर तो अब देख लेते हैं definition. The angle subtended by an arc of a circle at its center is called plane angle. SI unit of plane angle is what? Radian. SI unit of plane angle is what? Radian. और अगर कोई ये पूछे कि टोटल, कि ये जो टोटल प्लेन एंगल है पूरे सर्कल के द्वारा कितना होएगा, बताओ जल्दी। 2 पाई।
मैं बोल रहा हूं कि ऐसे देखो ना, मान लो मैंने एक, एक ऐसे इस तरीके से बनाया, आपको क्या लग रहा है ये कितना एंगल है, ये एंगल कितना है 90। अगर मैंने सेमी सर्कल बनाया तो कितना एंगल बनाएगा ये 180। तो अगर मैंने इसको पूरा ही कर दिया तो बताओ कितना एंगल बनाएगा 360। 360 को अपन क्या लिखते हैं 2 पाई। 2 पाई में क्यों लिखना, क्योंकि यूनिट क्या है रेडियन। जब आप 360 बोलते हो ना तो that is degree, that is degree. But जब आप जैसे, अच्छा अगर यहाँ पे एक, एक बात और समझो, अगर एक मिनट देखो तो क्या बताया basically, what is plane angle बताओ जल्दी, what is plane angle. हम्म, तो arc length divide by radius, ठीक है। Plane angle is what, arc length divide by radius. What is unit, radian, ठीक है ना, व्हाट इज यूनिट, रेडियन। तो इसको अपन शॉर्ट में कैसे लिख देते हैं, आर डी, शॉर्ट में लिख देंगे आर डी, ठीक है, ओके। उसके बाद अब जैसे मान लो अगर जैसे कि आप डिग्री को, डिग्री को रेडियन में बदलना आता है क्या आपको, बताओ कैसे होगा। जैसे मान लो 60 डिग्री है, इसको रेडियन में बदलोगे, कैसे बदलते हैं, 60 इंटू पाई बाई 180, तो कितना हो जाएगा ये pi by 3, that is what radian, ठीक है क्या। और अगर मान लो रेडियन में दिया हुआ है, मान लो रेडियन में दिया हुआ है, रेडियन में दिया हुआ है, मान लो कि कैसे पाई बाई 4, अब इसको आपको डिग्री में बदलना है, कैसे बदलोगे आप, पाई की जगह क्या रख दो 180 डिग्री, पाई की जगह क्या रख दो 180 डिग्री डिवाइड बाई 4, कितना आ जाएगा ये 45 डिग्री, ठीक है क्या, ठीक है। तो that is the conversion of what, degree to radian and radian to degree, clear है बात, ठीक है। खैर तो यहाँ पे ऐसा तो ये डिफिनेशन लिख लोगे आप कि जो टोटल सर्कल है ना, जो टोटल सर्कल है पूरा सर्कल इस सेंटर पे कितना प्लेन एंगल बनाएगा, जल्दी बोलो, पूरा सर्कल इस, इसके सेंटर पे कितना एंगल बनाएगा, 2 पाई, ठीक है ना।
क्लियर है सबको प्लेन एंगल? अब देखो सॉलिड एंगल क्या होता है, बहुत ध्यान से समझेंगे, ठीक है। ये वो आसान था, ये थोड़ा सा समझना पड़ेगा आपको कि what is solid angle, what is solid angle. तो देखो जरा, मान लो कि ये आपका पूरा फुटबॉल है, ठीक है, ये आपका पूरा फुटबॉल है। अब इस पे मैंने क्या किया, इस पे मैंने क्या किया, एक सिंपल सा ऊपर ही एक सर्कल बना दिया। सर्कल बनाया होगा तो बेसिकली वो क्या होगा, लाइक कि कुछ ना कुछ किसको रिप्रेजेंट करेगा, एरिया को रिप्रेजेंट करेगा, बोलो हाँ या ना। जैसे मैंने यहाँ पे, मैंने यहाँ पे एक लाइन बना दी, इस तरीके से ए लाइन ड्रॉ कर दी थी। बताओ ये एरिया को रिप्रेजेंट कर रहा था या लाइन को? लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा था ना। बट जैसे ही मैंने यहाँ पे इस तरीके से बना करके, मतलब एक इस तरीके से क्लोज सरफेस बना दिया, क्या क्लोज लाइन बना दिया, तो क्लोज लाइन बेसिकली क्या बनाएगा, एरिया बनाएगा। अभी मैं ऐसे ही ड्रॉ कर दूं, मतलब एक क्लोज लाइन बना दूं, तो बेसिकली क्या करेगा वो, एरिया रिप्रेजेंट करेगा ना। तो बेसिकली ये क्या है, that is what, that is surface area. पूरे फुटबॉल का एक छोटा सा portion, that is surface area. अब वो सरफेस एरिया, वो सरफेस एरिया अंदर सेंटर की तरफ ले जाएँगे, पूरे को सेंटर की तरफ ले जाएँगे, एक कोन बनेगा। इमेजिन कर पा रहे हो, एक कोन बनेगा। देखो इस तरीके से यहाँ पे देखो जरा, यहाँ पे क्या बन रहा है, जब हम इसको सेंटर की तरफ ले जाएँगे तो क्या बनेगा, कोन बनेगा। तो इस कोन का, इसको अब ये जो कोन बनेगा आपका बेसिकली कैसा बनेगा, कुछ इस तरीके से। तो ये क्या बन रहा, कोन। अब ये जो कोन है ये बेसिकली इसके अंदर ये जो इसका जो एंगल है ना, जैसे अगर मैं इसको यहीं से काट दूँ, इसको मैं यहीं से काट दूँ, तो बेसिकली मुझे एक ऐसा कुछ दिखेगा कि नहीं, and that is not a line again. समझ में आ रहा है? तो ये जो एंगल है ना, इसी को क्या बोलते हैं, सॉलिड एंगल। समझ में आया? ये जो इसके अंदर एंगल बनेगा उसी को क्या बोलेंगे, सॉलिड एंगल। डन, ठीक है। तो देखो जरा, दैट इज सॉलिड एंगल। ये दिख रहा है लाइन, बट ये लाइन है नहीं, दिख रहा था ना, ठीक है। तो क्या है, what is solid angle? The angle subtended by a given surface area, given surface area. अब यहाँ पे सॉलिड एंगल को हम ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं या फिर इस तरीके से ओम से रिप्रेजेंट करते हैं, बोलते, ठीक है ना, दैट इज सॉलिड एंगल। अब सॉलिड एंगल का फॉर्मूला देखो, प्लेन एंगल का फॉर्मूला बोलो जल्दी।
Arc upon radius, arc upon radius. अब यहाँ पे समझो जरा, वहाँ पे आर्क था, लाइन थी, यहाँ पे क्या था? Surface area, that is what surface area. समझ में आ रहा है क्या? सरफेस एरिया। वहाँ पे नीचे क्या था? रेडियस। यहाँ पे होता है रेडियस का स्क्वायर, ठीक है क्या? यहाँ पे क्या होता है? रेडियस का स्क्वायर। तो वहाँ पे arc length divide by radius, यहाँ पे क्या है? सरफेस एरिया अपॉन रेडियस का स्क्वायर, ठीक है क्या? अब जैसे मैंने ये तो मान लो इतने छोटा सा लिया, मैं इतना बड़ा सरफेस फुटबॉल पे मान लो इतना बड़ा सरफेस में निकाल देता हूँ, ठीक है, इतना बड़ा। अब इस सेंटर पे जाके और ज्यादा एंगल बनाएगा ना, बोलो हाँ या ना? जैसे अब यही था, तो अभी मान लो इस तरीके से है, इसको मैं अभी देखो, अभी सरफेस एरिया अगर मैं इसको वो कर दूँ तो दैट इज सरफेस एरिया। अभी सरफेस एरिया कम है तो ये जो एंगल आपको दिख रहा होगा वो भी क्या दिखेगा, कम दिखेगा। बट अगर अभी सरफेस एरिया बढ़ा दिया मैंने तो एंगल भी क्या दिखेगा, ज्यादा दिखेगा, नहीं दिखेगा, ठीक है ना। तो सरफेस एरिया अगर बढ़ाएँगे तो सॉलिड एंगल बढ़ेगा। आ रही बात समझ में? अब यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि मान लो जैसे वहाँ पे मैक्सिमम प्लेन एंगल कितना हो सकता है, मैक्सिमम 2 पाई। यहाँ पे अगर कोई पूछे कि मैक्सिमम सॉलिड एंगल कितना हो सकता है, तो what is the surface area of a sphere? 4 pi r square. क्या होता है? 4 pi r square divide by r square. What is the answer? 4 pi. वहाँ पे यूनिट क्या थी? रेडियन। यहाँ पे यूनिट पता है क्या होता है? स्टेरेडियन, ठीक है। तो बेसिकली अगर कोई पूछे कि एक सॉलिड, पूरा सॉलिड स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर है, वो उसका solid angle, maximum solid angle कितना बना सकता है, व्हाट इज आंसर? 4 पाई। तो अगर कोई बोल रहा है कि 4 पाई स्टेरेडियन, कोई बोल रहा है 4 पाई स्टेरेडियन, इसका मतलब समझ रहे हो कि एक पॉइंट सोर्स है और उसके चारों तरफ क्या हो रही है, लाइट निकल रही है, तो उसको हम कंसीडर करेंगे, तभी हम बोलेंगे क्या स्टेरेडियन या 4 पाई।
क्लियर है क्या? तो समझो जरा, the angle subtended by a given surface area of a spherical surface, spherical surface at its center is called as solid angle. Done. SI unit of solid angle is what? Steradian, represented as what? SR. ठीक है, जब SR लिखा जाए तो समझ जाना कि वो क्या लिखा गया है, steradian. Clear? Okay. Total solid angle subtended by total surface of sphere. And what is total surface of sphere? जल्दी बोलो। 4 pi r square. Surface पूछ रहा हूं मैं, total surface is what? 4 pi r square. तो ये बोला कि टोटल सरफेस एरिया कितना एंगल सबस्टेंड करेगा, तो आंसर इज व्हाट? 4 पाई। और टोटल एक कोई सर्कल है, वो टोटल प्लेन एंगल कितना वो करेगा, बताओ जरा। टोटल प्लेन एंगल, तो total plane angle at its surface, तो दैट इज 2 पाई। समझ में आया? Total plane angle at its surface is what? 2 pi. और total solid angle at its, sorry वहां भी सेंटर था, यहां भी सेंटर है, at its centre is what? 4 pi. यहां तक सारी बातें क्लियर है क्या? Solid angle and plane angle. अब सॉलिड एंगल को किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपन? ओमेगा से, और प्लेन एंगल को थीटा से। प्लेन एंगल को अपन थीटा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ओमेगा इक्वल टू बेसिकली क्या होता है? 2 pi 1 minus cos theta by 2, 2 pi 1 minus cos theta by 2. This is the relationship between solid angle and plane angle, ठीक है। इसको आप लिख के रखोगे। यहाँ पे फिर से बात हो जाए अगर तो जल्दी बोलो, what is theta? What is theta? Arc upon radius, arc upon radius, unit is what? Radian, ठीक है। दूसरा अगर मैं बात करूं ओमेगा की तो उसका फॉर्मूला बोलिए, surface area, surface area divide by radius का स्क्वायर, यूनिट बोलिए steradian, and this is the relation between them, ठीक है। आगे बढ़ जाए, तो हमें प्लेन एंगल समझ में आ गया, हमें सॉलिड एंगल समझ में आ गया। क्या अभी आप मेरी बात समझ पाए कि नहीं, जो मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि इमेज बनाना पड़ेगा, तो वो इमेज बनाने की कोशिश करो आप, मतलब समझ रहे हो ना, हर एक डेफिनेशन के लिए इमेज बनाने की कोशिश करो। तो प्लेन एंगल कहते ही आपके दिमाग में सर्कल आना चाहिए, सॉलिड एंगल कहते ही एक पूरा सॉलिड स्फीयर आना चाहिए, ठीक है ना, क्या आना चाहिए, सॉलिड स्फीयर। डन। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Third definition, third definition is what? Luminous flux, luminous flux या फिर ल्यूमिनस पावर। ल्यूमिनस फ्लक्स, जब भी याद रखना ल्यूमिनस या इल्यूमिनेशन यूज किया जाए, समझ जाना कि वो लाइट से रिलेटेड बातें हो रही है ना, ठीक है। ल्यूमिनस फ्लक्स। अब आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पढ़ी हुई है तो कहने का मतलब वहाँ पे हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की, हाँ या ना। तो चलो मैग्नेटिक फील्ड को तो चलो रहने दो, वो थोड़ा सा कर्व बनाता है। इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में याद है, कोई पॉइंट चार्ज है वो बेसिकली क्या करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड रिलीज करता है, बोलो हाँ या ना। तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड दिखता तो नहीं है हमें, इसी तरीके से वो क्या है, लाइट सोर्स है। अब वो भी क्या रिलीज कर रहा होगा, क्या रिलीज कर रहा होगा, बेसिकली ल्यूमिनस फ्लक्स। जैसे वहाँ पे क्या रिलीज कर रहा था, इलेक्ट्रिक फ्लक्स, वहाँ पे क्या रिलीज कर रहे थे, इलेक्ट्रिक फ्लक्स। फ्लक्स ही फील्ड होता है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, फील्ड बोलो या फिर फ्लक्स बोलो। तो ये जो लाइनें निकल रही हैं, वो जो लाइनें होंगी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के फॉर्म में, जो, जिसकी वजह से हमें चीजें दिख रही हैं, उन लाइनों को ही क्या बोल रहे हैं, फ्लक्स, ल्यूमिनस फ्लक्स। आगे बात समझ में, क्योंकि सिर्फ फ्लक्स बोलते तब समझ में नहीं आता कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, मैग्नेटिक फ्लक्स है, इसलिए और क्या वर्ड लगा दिया है, ल्यूमिनस। तो ल्यूमिनस फ्लक्स या फिर और क्या बोलते हैं, ल्यूमिनस पावर। सिंपल सी बात है, ज्यादा फ्लक्स आ रहा है मतलब ज्यादा पावर है, कम फ्लक्स आ रहा है मतलब कम पावर है। बोलो हाँ या ना, ठीक है। चलिए ये तो हो गया मतलब इसका। It is, it is a measure of the total amount of light emitted from a source in all direction. ध्यान से समझो, इन ऑल डायरेक्शन, किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं। मैंने एक यहाँ पे बल्ब जला दिया, एक बल्ब जला दिया, अब ये चारों तरफ लाइट फेंकेगा, चारों तरफ, वो चारों तरफ जो फ्लक्स निकल रहा है, चारों तरफ जो पावर, अ, इमिट हो रहा है ना, उसी को क्या बोल रहे हैं, ल्यूमिनस फ्लक्स। समझ में आ गया क्या? एक सोर्स है, चारों तरफ लाइट जा रहा है, उस सारे लाइट को बेसिकली हम क्या बोल रहे हैं, ल्यूमिनस फ्लक्स। क्लियर है? तो it is a measure of the total amount of light emitted from a source, emitted from a source in all directions, in all direction. ठीक है, या फिर और क्या बोल सकते हैं, flow of light, simple flow of light. तो मैग्नेटिक फ्लक्स का जैसे वेबर होता है उसी तरीके से, अब कुछ तो वैल्यू चाहिए ना बताने के लिए, तो उसी तरीके से ल्यूमिनस फ्लक्स का यूनिट क्या होता है, ल्यूमेंस। क्या होता है, ल्यूमेंस। जिस तरीके से वेबर होता है ना, उसी तरह इसका क्या होता है, ल्यूमेंस। समझ आया क्या? कितने फ्लक्स, एक आपका इलेक्ट्रिक फ्लक्स, एक आपका होता है मैग्नेटिक फ्लक्स, और तीसरा अभी आपका क्या हो गया, ल्यूमिनस फ्लक्स। ठीक है, तो electric flux phi equal to याद है क्या, ई ए कॉस फाई, याद आया? And magnetic flux phi equal to what, ठीक है, तो phi equal to what, B A cos phi, या फिर सिंपली बी ए बोल देते हैं, ठीक है ना। तो इसकी यूनिट क्या होगी, इलेक्ट्रिक फ्लक्स की यूनिट क्या होगी, बोलो। इलेक्ट्रिक फील्ड की क्या होती है, वोल्ट पर मीटर। एरिया क्या होता है, मीटर स्क्वायर। तो बेसिकली क्या हो गया, volt metre, that is unit of electric flux. Magnetic flux पे आ जाओ तो बेसिकली ए बी, बी का बताओ। देखो एक तो चलो फ्लक्स, एक तो मैग्नेटिक फ्लक्स का वेबर होता ही है, इसके अलावा, इसके अलावा बताओ, एक तो चलो वेबर होता ही है, इसके अलावा बताओ और कुछ है? बी, बी को, बी का यूनिट क्या होता है? इसके अलावा भी हो-, चलो खैर अभी उसमें नहीं जाते। वेबर। और यहाँ पे जो ल्यूमिनस फ्लक्स है इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, ल्यूमेन। ठीक है, तो ये छोटी छोटी चीजें आप याद रखोगे, क्लियर है। तो volt metre, magnetic flux weber और luminous flux that is lumen. ठीक है, ओके। तो देखो जा, मान लो कोई सोर्स ऑफ लाइट है, ये चारों तरफ क्या रिलीज कर रही है, that is flux, luminous flux. Unit क्या होती है, ल्यूमेन। यूनिट क्या होती है, ल्यूमेन। ठीक है, चलो अब जैसे ये भी देखो कैंडल है, तो ये अपने चारों तरफ क्या रिलीज कर रही है, ल्यूमिनस फ्लक्स। यूनिट क्या है, ल्यूमेंस। यहां तक सबको बात क्लियर है क्या? ठीक है, तो यहाँ पे एक डेफिनेशन और लिख सकते हैं ल्यूमिनस फ्लक्स का, लिखो it is defined as the total quantity of light energy, it is defined as the total quantity of light energy emitted per second, emitted per second, emitted per second from, from a from a luminous body, luminous body, ठीक है, ल्यूमिनस बॉडी। एंड रिप्रेजेंट किससे किया जाता है? तो या तो एफ से या फिर फाई से, ठीक है, एफ से या फिर फाई से। ओके, तो क्या होता है इल्यूमिनेशन? मतलब इल्यूमिनेशन या फिर अभी देखो स्टार्टिंग में मैंने आपको क्या बताया था, अगर आपको याद हो, इल्यूमिनेशन का डेफिनेशन भी लिखा था, एक डेफिनेशन लिखा था, एक फार्मूला लिखा था, बट उस फार्मूले को मैंने क्या बोला था कि अभी पहले कुछ टर्म समझ लेते हैं तब समझ में आएगा। ये समझ में आ रहा है कि नहीं? देखो ना यहाँ पे क्या लिखा था, it is defined as the number of lumens falling on the surface per unit area. अभी आपको क्या पता चल चुका है कि what is number of lumens, what is number of lumens? Luminous flux, simple ना, ल्यूमेन नंबर, ठीक है ना। तो उसी तरीके से अब यहाँ पे बेसिकली इसको अपन डिफाइन कर लेते हैं, दैट इज व्हाट इल्यूमिनेशन। मतलब ऐसा नहीं, मतलब जो पहले देखा था ना वही है, वहाँ पे हमने फॉर्मूला नहीं देखा था, अभी मैं आपको फॉर्मूला दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो व्हाट इज इल्यूमिनेशन? तो इल्यूमिनेशन, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो एक, एक बल्ब है और एक ट्यूबलाइट है, एक बल्ब है एक ट्यूबलाइट है। अब मैंने इसको ऑफ किया, इसको ऑन किया, फिर इसको ऑन किया, इसको ऑफ किया, मान लो दो अलग-अलग केसेस ले लिए। तो आपने सरफेस पे देखा, मतलब आपको देखा कि रूम में लाइट कम है, वो कैसे आप जस्टिफाई कर पा रहे हो? क्योंकि जो बेसिकली आपने कोई पर्टिकुलर एरिया ले लिया और उस पे क्या हो रहा है, नंबर ऑफ ल्यूमेंस कम पड़ रहे होंगे तभी लाइट कम होगी, बोलो हाँ या ना? या नंबर ऑफ ल्यूमेंस ज्यादा हो रहे होंगे तभी ला-, तभी एक तरीके से इंटेंसिटी ज्यादा होगी, मतलब उस तरीके से। तो when the light falls upon any surface, when the light falls upon any surface, the phenomena is known as illumination. अब it is defined as the number of lumens falling on the surface per unit area, per unit area.
ठीक है, जैसे अब यहाँ पे मान लो आपने कोई सरफेस डिसाइड कर लिया, अब यहाँ से कितने फ्लक्स लाइंस जाके टकरा रही हैं वही क्या बोलोगे आप, या फिर आप इस बात को ऐसे समझो दूसरे तरीके से। अब दोनों लाइट जल रही है, ठीक है, दोनों लाइट जल रही है, मैंने एक बार ऐसे किया, ये मैंने क्या किया, एरिया फिक्स कर दिया, एरिया फिक्स कर दिया। अब जितना ज्यादा ल्यूमेंस इस पे गिरेगा उतना ज्यादा इसमें ब्राइटनेस दिखेगी ना मुझे, सिंपल सी बात है। तो अगर ज्यादा ब्राइटनेस दिख रही है मैं समझ जाऊँगा कि ल्यूमेंस, नंबर ऑफ ल्यूमेंस क्या है, ज्यादा है। और अगर इधर मान लो इस वजह से मान लो कम है, मान लो दूसरी बार उसको, अ, ऑफ किया, छोटे वाले बल्ब को ऑन किया, अब उससे नंबर ऑफ ल्यूमेंस क्या होंगे, कम पड़ेंगे। तो मैंने एरिया फिक्स करके तभी डिसाइड किया ना। अब ऐसा तो है नहीं कि इस समय छोटा सा एरिया लिया और उसके समय बड़ा सा एरिया लेकर के तब थोड़ी कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। तो per unit area number of lumens कितने गिर रहे हैं, दैट इज व्हाट इल्यूमिनेशन। आगे बात समझ में, पर यूनिट एरिया कितने नंबर ऑफ ल्यूमेंस गिर रहे हैं, तो it is defined as the number of lumens falling on the surface per unit area. Clear है क्या? तो नंबर ऑफ ल्यूमेंस फॉर्मूले वाइज बात करें तो what is illumination, number of lumens per unit area, number of lumens per unit area. ठीक है क्या? आगे बढ़ जाए तो अब इसकी यूनिट की बात कर लेते हैं, यूनिट की बात कर लेते हैं। तो देखो जरा क्या बोला, number of lumens, number of lumens is what basically, luminous flux, that is luminous flux, luminous flux और एरिया। तो फ्लक्स को रिप्रेजेंट करते हैं एफ से और एरिया ए से, या फिर फाई से एरिया ए से, ठीक है क्या। अब ल्यूमिनस फ्लक्स की यूनिट क्या थे, ल्यूमेंस, और एरिया क्या होता है, मीटर स्क्वायर, बोलो हाँ या ना। तो lumen per metre square, that is the unit of what, जल्दी बोलो, इल्यूमिनेशंस या फिर इल्यूमिनेंस। वहाँ देखो इसमें बहुत सारे टर्म, मैंने 20 लिखवाया ना, कम से कम 25 से 26 हैं टर्म्स जो कंफ्यूज करते हैं। तो इल्यूमिनेशन ही क्या है, इल्यूमिनेंस, इल्यूमिनेशन ही क्या है, इल्यूमिनेंस, ठीक है। चलिए, तो अब जैसे ही आएगा हमारे सामने कि व्हाट इज इल्यूमिनेशन, तो बेसिकली हम क्या याद रखेंगे, चमक। चमक कैसे देखेंगे, कितनी ज्यादा चमक कैसे देखेंगे, एक छोटा सा एरिया डिफाइन कर लेंगे, उस पे नंबर ऑफ ल्यूमेंस देखेंगे। तो number of lumens per unit, per unit surface area, ठीक है ना। तो अब lumens is a unit of luminous flux, तो और उसका एरिया के लिए मीटर स्क्वायर, तो ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर, और इसी को शॉर्ट में क्या बोलते हैं, लक्स, लक्स, ठीक है ना। तो बेसिकली ये जो इल्यूमिनेशन है इसका यूनिट क्या है, दैट इज लक्स।
ये लग रहा है सोप वालों ने नाम इस यहीं से चुराया था, ऐड देते थे ना पहले ऐश्वर्या राय के साथ। क्या हो जाएगा? तो lux, lux is a unit of illumination, ठीक है ना, lux is a unit of illumination. Lux के अलावा एक दो यूनिट और है ना, इसका एक यूनिट और लिख लो आप, फुट कैंडल, फुट कैंडल, ठीक है, फुट कैंडल, या फिर कई बार होता है मीटर कैंडल, मीटर कैंडल या फिर फुट कैंडल। अभी कैंडल पावर को डिफाइन करूँगा ना तो इसको और अच्छे से समझा दूँगा मैं आपको, ठीक है। अभी candle power, candle, candle is a unit of luminous intensity, ठीक है ना, तो उसके टर्म्स में भी बात करेंगे। फिलहाल आप यहाँ पे लिख लेना दो और कौन कौन, ठीक है। चलिए, तो अगला क्या था हमारा, ल्यूमिनस इंटेंसिटी। अब पहले थोड़ा ध्यान से समझ लेंगे। अब सेकेंड नंबर की कौन सी डेफिनेशन पढ़ी थी हमने, याद करो, सॉलिड एंगल। अब उसको यहाँ पे यूज करेंगे। जैसे ही ल्यूमिनस इंटेंसिटी आए आपके दिमाग में आना चाहिए सॉलिड एंगल। पहली बात तो आप इसे समझो, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, आप इसको आप ऐसे याद कर लेना कि इंटेंसिटी हमेशा क्या होनी चाहिए, सॉलिड होनी चाहिए। मतलब एक जस्ट लाइन आपके दिमाग में डाल रहा हूं मैं कि इंटेंसिटी हमेशा क्या होनी चाहिए, सॉलिड होनी चाहिए। तो उससे आपको याद रहेगा कि जब भी ल्यूमिनस इंटेंसिटी वाले फॉर्मूले में या डेफिनेशन में कौन आने वाला है, सॉलिड एंगल, ठीक है क्या, कौन आने वाला है, सॉलिड एंगल। चलिए अब देखो, आप ऐसे समझो कि अगर इस ल्यूमिनस फ्लक्स को, इस, इस ल्यूमिनस फ्लक्स को बहुत ध्यान से समझना, इस ल्यूमिनस फ्लक्स को, ये क्या है, ये क्या निकला, ल्यूमिनस फ्लक्स। अगर इस ल्यूमिनस फ्लक्स को आप सरफेस पे ले जाके मेजर कर रहे हो, सरफेस पे, तो बेसिकली इसको क्या बोलेंगे, इल्यूमिनेशन। इसको क्या बोलेंगे, इल्यूमिनेशंस या फिर इल्यूमिनेंस। बट अगर यहाँ से रास्ते में ही कहीं मेजर कर लो तो उसको क्या बोलेंगे, ल्यूमिनस इंटेंसिटी। सर रास्ते में कैसे मेजर करें, रास्ते में कोई एरिया तो है नहीं, तो रास्ते में मेजर ऐसे करना है कि कोई सोर्स होगा तो सोर्स, जैसे कि मान लो कोई सोर्स है तो किसी पर्टिकुलर सॉलिड एंगल को आप कंसीडर कर लोगे, किसी पर्टिकुलर सॉलिड एंगल को कंसीडर कर लोगे आप, और अगर इस सॉलिड एंगल को आप कंसीडर कर लोगे तो इस सॉलिड एंगल में, सॉलिड एंगल समझ में आ रहा है कि नहीं जो बात हुई थी हमारी, ठीक है क्या? जैसे मान लो ऐसे समझो, इस तरीके से मान लो, ठीक है। मैंने क्या किया ना, मैं इसको ले करके ऐसे यहाँ पे एक लाइट सोर्स लगा दी मैंने, यहाँ पे लाइट सोर्स लगा दी, तो सारा फ्लक्स तो इसमें से नहीं जाएगा, मैंने यहाँ पे एक सोर्स लगा दिया है, ठीक है ना, मान लो इस तरीके से सोर्स है। अब इसमें से जैसे मान लो, वैसे खैर इसमें तो सारा ही चला जा रहा है, तो कहने का मतलब यहाँ से क्या, अब इसका क्या होगा, सॉलिड एंगल होएगा, इसका क्या होएगा, सॉलिड एंगल होएगा। तो इस सॉलिड एंगल में से कितना नंबर ऑफ ल्यूमेंस, कितना ल्यूमिनस फ्लक्स कितना जा रहा है, वही क्या बताता है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी। समझ में आया क्या? तो अगर सरफेस पे गिरने के बाद मेजर कर रहे हो तो दैट इज व्हाट इल्यूमिनेशन या फिर ल्यूमिनेंस। बट अगर जहाँ से निकल रहा है वहीं से आप किसी पर्टिकुलर छोटे से सॉलिड एंगल पे चेक करना चाह रहे हो इस तरीके से, तो उसको क्या बोलेंगे, ल्यूमिनस इंटेंसिटी। तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी के लिए कौन सा टर्म जरूरी है, एरिया या फिर सॉलिड एंगल? Solid angle. और इल्यूमिनेशन के लिए कौन सा जरूरी है, एरिया। मतलब आप ऐसे समझो कि किसी रूम में कितनी इल्यूमिनेशन है ये आप कैसे बताओगे, तो सरफेस को देख के बताओगे। अगर सरफेस पे ठीक ठाक दिख रहा है तो मतलब ज्यादा होगा, बोलो हाँ या ना, ठीक है। तो इल्यूमिनेशन भी क्या है, flux upon illumination is what, flux upon area, intensity is what, flux upon solid angle, बोलो हाँ या ना, flux upon area, flux upon solid angle. तो यहाँ पे क्या हो गया जाएगा, luminous intensity, that is what, solid angle. अब, अब पढ़ते हैं, अब पढ़ते हैं क्या है, measure of the power of the emitted light by a light source in a particular direction per unit solid angle, in a particular direction per unit solid angle, ठीक है ना। Per unit surface area that is illumination, per unit solid angle that is luminous intensity. Numerator में हमेशा क्या रहेगा, ल्यूमिनेंस, मतलब सॉरी ल्यूमेन, ल्यूमिनस फ्लक्स। अरे न्यूमरेटर में ऊपर तो हमेशा यही रहेगा ना, flux, lumens, number of lumens. अरे नीचे का बदल रहा है ना, ठीक है क्या? तो particular direction per unit solid angle, it is defined as the flux emitted. चलो यहाँ पे आ जाओ, देखो what is luminous intensity, that is what luminous flux divide by solid angle, luminous flux divide by solid angle. And इसकी यूनिट क्या होती है ल्यूमिनस फ्लक्स की? ल्यूमेंस। और सॉलिड एंगल की क्या होती है? अरे अभी तो पढ़ा, स्टेरेडियन, सॉलिड एंगल की स्टेरेडियन, तो ल्यूमेन पर स्टेरेडियन। और इसी को कंबाइनली पता है क्या बोलते हैं? कैंडल पावर। समझ में आया? ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर, उसको कंबाइनली क्या बोलते थे? लक्स। इतने ढेर, अभी, अभी हम कौन से नंबर पे हैं, कितने टर्म, टर्म्स हैं, मतलब 20 तो है ना यहाँ पे आपके सामने। तो कहने का मतलब जब आप इंडिविजुअली इस तरीके से नहीं समझोगे ना, इतना कंफ्यूज हो जाओगे कि मतलब 2 दिन बाद भी आप नहीं बता पाओगे कि कौन किसका क्या था, ठीक है ना। अभी तो सोचो 5 में है कि अब चीजें मिक्स होने लग गई हैं, धीरे धीरे पुरानी चीजें आने लग गई हैं। इसलिए बोल रहा हूँ कि इंडिविजुअली ना, मतलब ऐसे जब ए-, अगली स्लाइड जाए ना तो पीछे की हर एक चीज आपको अच्छे से रिकॉल होनी चाहिए, ठीक है, इसलिए टाइम दे रहा हूं मैं। डन। तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी और इल्यूमिनेशन, इल्यूमिनेशन और ल्यूमिनस इंटेंसिटी में बस क्या डिफरेंस है कि एक पर यूनिट सरफेस एरिया होता है और एक पर यूनिट सॉलिड एंगल होता है। जो पर यूनिट सरफेस एरिया होता है उसका यूनिट होता है लक्स, जो पर यूनिट सॉलिड एंगल होता है उसका यूनिट होता है कैंडल, ठीक है ना, कैंडल पावर। कैंडल पावर इसी को और क्या बोल देते हैं, कैंडला, यही बोलते हैं ना सर, कैंडेला, ठीक है, कैंडेला या फिर कैंडल पावर, बहुत सारे टर्म्स हैं। कोई डाउट हो तो पूछ लेना यार। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं।
तो अगर एक इसका मैं एक छोटा सा डायग्राम भी बनाना चाहूँ तो कैसे बना सकता हूँ, कुछ इस तरीके से कि दैट इज लाइट सोर्स, और आपको क्या करना है, एक इस तरीके से इसमें से बस ए, ए मान लो, ए मैंने क्या कर लिया, this is what, this is what, solid angle. तो इस सॉलिड एंगल में से इसमें से कितना फ्लक्स जा रहा है, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, आप, अ, ये दोनों सॉलिड एंगल सेम है अलग है? सेम है डिफर है? सॉलिड एंगल सेम है डिफर है? सेम ही है ना, ये भी सेम ही है। समझ में आया क्या? ठीक है ना। और नंबर ऑफ ल्यूमेंस सेम है डिफर है? वो भी सेम है, वो भी सेम ही है। आगे बात समझ में, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना। तो कैंडल पावर या कैंडेला, देखो लाइट निकली, फिर से देखो पूरे जर्नी को समझो। आपने लाइट सोर्स मतलब इसमें जलाया, ये लाइट ये क्या निकला basically, luminous flux, luminous flux. मान लो ये पॉइंट सोर्स है, मान लो ये पॉइंट सोर्स है, तो इसकी फ्लक्स चारों तरफ जाएँगी, मतलब हर एक डायरेक्शन में जाएँगी, बट किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में सॉलिड एंगल में आप ल्यूमिनेंस मेजर कर रहे हो तो वो बेसिकली क्या हो जाता है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, और सरफेस पे मेजर किया तो उसको क्या बोलते हैं, इल्यूमिनेशन। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगर इसी कैंडल पावर की बात करें, कैंडल पावर होता क्या है, तो candle power is the unit of what, luminous intensity, ठीक है ना, दैट इज द यूनिट ऑफ। तो candle power is the light radiating capacity of a source in a given direction. जब ये कैंडल पावर है ना, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन को डिफाइन कर दिया इन्होंने, ठीक है। और it is defined as the number of lumens out of source per unit solid angle in a given direction. वही बात है, कुछ अलग से नहीं है। तो कैंडल पावर इज व्हाट, जब कैंडल पावर पूछे मतलब समझ जाना को क्या पूछना चाह रहा है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी पूछना चाह रहा है, ठीक है। कई बार क्वेश्चन ल्यूमिनस इंटेंसिटी नहीं बोलेगा, वो बोलेगा फाइंड द कैंडल पावर, तो समझ जाना कि candle power is nothing but what, luminous intensity. Clear है क्या? ठीक है, तो वही सारी चीजें हैं। तो अगर अपन आगे बढ़ते हैं, ओके, एक मिनट, एक मिनट, चलिए अब कैंडल पावर पढ़ लिया है। कैंडल पावर मतलब इंटेंसिटी, कैंडल पावर मतलब intensity. Okay, next, next definition is what, M H C P, mean horizontal candle power. Mean horizontal candle power क्या है मीन हॉरिजॉन्टल कैंडल पावर? तो देखो जरा, जिस प्लेन में सोर्स है, जिस प्लेन में सोर्स है उस प्लेन की इंटेंसिटी कितनी है, यही बताता है मीन हॉरिजॉन्टल कैंडल पावर। कुछ समझ में आया? जैसे देखो ये बल्ब इस प्लेन में लगा हुआ होगा, ये बल्ब इस प्लेन में लगा हुआ है, तो इस दीवार पे, इस प्लेन पे बेसिकली कितनी इंटेंसिटी है, यही क्या है मीन हॉरिजॉन्टल कैंडल पावर। समझ में आया कुछ? देखो जरा, it is defined as the average mean of candle powers, candle power मतलब luminous intensity of a light source in all direction in the horizontal plane containing the source of light. जैसे मान लो ये सोर्स है, तो इसके हॉरिजॉन्टल, ये मान लो एक मैंने प्लेट बड़ी सी चादर रख दी, ठीक है, तो उस पे ल्यूमिनस इंटेंसिटी कितनी होएगी, वही क्या होता है M H C P, mean horizontal candle power. Horizontal, ये नाम ही बता रहा है कि हॉरिजॉन्टल प्लेन लेना है आपने, ठीक है, क्या हॉरिजॉन्टल प्लेन लेना है, ठीक है। जैसे लाइट जल रहा है तो या, इस, इसका हॉरिजॉन्टल प्लेन ये हो सकता है, या फिर यहाँ पे जैसे कुछ लगा सकते हो आप। डन, चलिए आगे देखते हैं। अच्छा, इन ऑल डायरेक्शन का मतलब ये नहीं है, जैसे मैंने बोला कि मैंने बोला ऑल डायरेक्शन, तो आप इसका मतलब ये ना समझना चार ही डायरेक्शन में, मतलब ये प्लेन है, हॉरिजॉन्टल प्लेन है, अब इसका भी तो सारा डायरेक्शन है ना, समझ में आ रही नहीं? 0 डिग्री, 45 डिग्री, 90 डिग्री, थ्री डी में नहीं बोल रहा हूँ मैं, टू डी में बोल रहा हूँ। इन ऑल डायरेक्शन, बेसिक में चाहे लिख लेना आप क्या, टू डी नॉट थ्री डी, ठीक है।
क्योंकि ऑल डायरेक्शन देख के कंफ्यूज मत हो जाना आप, क्योंकि हॉरिजॉन्टल प्लेन है। चलिए next, mean spherical candle power. अब ये क्या है, पहले ध्यान से सुन लो, फिर बात, फिर देखना। पहली बात तो आप ये समझो ध्यान से, एक बार, एक बार ध्यान से सुन लो। चाहे मैं इस कैंडल पावर की बात करूं, चाहे मैं इस कैंडल की बार, बात करूं, चाहे मैं इस कैंडल पावर के बात, बारे में बात करूं, what is meaning of candle power? Luminous intensity. What is formula for luminous intensity? Number of lumens per unit solid angle, per unit solid angle. अब जैसे number of lumens per unit solid angle, तो कैंडल पावर, ये जो कैंडल पावर आप यहाँ पे देख रहे हो ना, मैं जस्ट ये चाह रहा हूं कि जब ये कैंडल पावर आप देखो ना एमएससीपी, तो आपके दिमाग में कैंडल पावर का फॉर्मूला आना चाहिए। अब कैंडल पावर, अब एक बात बताओ, ये जो पूरा सरफेस है, क्या लिखा है? स्फेरिकल। पूरा स्फेयर, एक कंप्लीट स्फेयर कितना सॉलिड एंगल बनाता है? बोलो। बस वही है फोर पाई, रटना तो है ही नहीं कुछ। एक पूरा स्फेयर कितना सॉलिड एंगल बनाता है? बोलो यार, फोर पाई ना, पहली बात हुई थी ना। तो अगर वो फोर पाई बनाता है तो कैंडल इंटेंसिटी होती क्या है, कैंडल पावर होती क्या है? Total flux divide by solid angle, and solid angle made by sphere is what? Four pi. तो एज सिंपल एज दैट ना, क्लियर है? तो नाम क्या है? मीन। मीन को चलो साइड में रखो आप, स्फेरिकल, स्फेरिकल कहते ही हमारे दिमाग में स्फेयर आना चाहिए। इसके अंदर एक पॉइंट चार्ज है और ये पॉइंट चार्ज हर एक डायरेक्शन में लाइट इमिट कर रहा होगा ना। तो जब वो हर एक डायरेक्शन में लाइट इमिट कर रहा है तो what is surface area? Four pi R square. और जब उसको आप इस तरीके से देखोगे कि सॉलिड एंगल निकालना है तो four pi R square divide by R square, तो कितना R square R square cancel, बचा क्या? फोर पाई ना। ये तो पहली बात हुई थी हमारी कि सॉलिड स्फीयर है तो उसका क्या होता है? Four pi what? Solid angle. तो सॉलिड एंगल का ही क्या पूछा रहा है? कैंडल पावर। तो सॉलिड एंगल का, सॉरी, स्फीयर का क्या पूछ रहा है? कैंडल पावर। और स्फीयर कैंडल पावर क्या होता है? Total emitted flux divide by solid angle. And what is solid angle for sphere? Four pi. तो total flux divide by four pi. रटना ही नहीं है कुछ, मतलब ये फुल फॉर्म तो याद रख पाओगे ना आप, बस उतना ही याद रखो, बाकी से चीजें याद आ जाएँगे। एम एस सी पी बोलो हाँ या ना?
डन। तो देखो जरा, it is defined as the average of candle power या फिर luminous intensity of a light source in all direction through three D space, चारों डायरेक्शन में, सारे डायरेक्शन में। डिफाइन नहीं है। अगर हॉरिजॉन्टल में है तो उसे अपन क्या बोलेंगे? एम एच सी पी। चारों तरफ है तो क्या बोलेंगे? एम एस सी पी। और एक हेमिस्फेयर है, हेमिस्फेयर, तो देखो हेमिस्फेयर को क्या बोलेंगे? ये देखो हेमिस्फेयर है। अब यहाँ पे एक लाइट सोर्स है, तो ये तो सिर्फ ऊपर ऊपर भे-, भेजेगा ना। तो एक बात बताओ, पूरा स्फेयर कितना सॉलिड एंगल बनाता है? तो आधा स्फेयर कितना बनाएगा? बस वही है यहाँ पे टू पाई। समझ में आया क्या? अगर पूरा स्फेयर फोर पाई बनाता है तो आधा स्फेयर कितना बनाएगा? टू पाई। तो वही तो लिखा है, total flux emitted divide by two pi, that is what M H S C P, mean hemispherical candle power, mean hemispherical candle power, M H S C P. ठीक है, तो mean hemispherical candle power M H S C P. तो तीनों क्लियर है। Mean horizontal candle power M H C P, मतलब आपके दिमाग में ना बस इमेज बैठानी है। एक प्लेट ले लो, उसे क्या बोलेंगे, जल्दी बोलो, मीन हॉरिजॉन्टल कैंडल पावर। एक पूरा सॉलिड स्फीयर ले लो, mean spherical candle power. Hemisphere ले लो, मीन हेमिस्फीयर कैंडल पावर, बस सिंपल। ठीक है क्या? And candle power is a unit of luminous intensity. So that is what total flux divided by solid angle, and solid angle for different different shape is different. For hemisphere that solid angle is 2 pi, for solid sphere that solid angle is 4 pi. ठीक है, तो या तो अबव लेते हैं या तो बिलो, तो एक ही बात है, चाहे ऊपर लोगे तो भी 2 पाई लिखोगे, नीचे लोगे तो भी 2 पाई लिखोगे। तो ठीक है, तो कितने डेफिनेशन क्लियर हो गए हमें? 8। ठीक है क्या? एक बार फिर से रिकॉल कराओ सारे। पहला क्या था? प्लेन एंगल, फॉर्मूला बताओ, आर्क अपॉन लेंथ। सेकंड क्या था? सॉलिड एंगल, फॉर्मूला बताओ, सरफेस एरिया अपॉन रेडियस का square. Third one luminous flux. अब यहाँ से सोर्स ऐसे करा करो ना सिंपली कि वहाँ से चले जाओ, सोर्स के पास चले जाओ, क्या निकल रहा है, क्योंकि एग्जाम हॉल में भी बैठोगे तो लाइट तो होगी ना, तो वहाँ से तो रिकॉल कर सकते हो ना सारी चीजें। क्या है, क्या निकल रहा है यहाँ से? फ्लक्स। फ्लक्स की यूनिट क्या होती है? ल्यूमेंस, ठीक है ना। फ्लक्स की यूनिट क्या होती है? ल्यूमेंस। अब वहीं बीच में कहीं मेजर करना है तो क्या करें, क्या चाहिए हमें? सॉलिड एंगल। तो number of flux divide by solid angle. Surface पे आके मेजर करना है तो क्या होगा? अच्छा, उसको बोलते क्या थे? इंटेंसिटी। चलो फ्लक्स गिरा दो सरफेस पे, क्या हो गया? Number of lumens per surf unit surface area, तो दैट इज व्हाट इल्यूमिनेशंस। समझ आ गया? क्लियर है? और एक क्या था? पाँच हो गए, और फिर ये बाकी तीन, ठीक है ना, मीन जो टर्म होगा। ओके, आगे देखते हैं अब। ल्यूमिनेंस और ब्राइटनेस। ल्यूमिनेंस पहले पढ़ा था क्या? वो इल्यूमिनेंस था। इल्यूमिनेशन को हम और क्या बोलते थे? Illuminance. This is what luminance, ठीक है ना, ध्यान देना इस छोटी छोटी बातों का। तो that is luminance. Done done, okay. अब ध्यान से समझो, ये जो ल्यूमिनेंस है ये क्या है? जैसे कि न, अ, flux per unit surface area, ये क्या था? Flux per unit surface area क्या था? इल्यूमिनेंस या फिर इल्यूमिनेशन, ठीक है। Flux per unit area, intensity per unit area, यही क्या होता है? ल्यूमिनेंस। समझ में आया? फ्लक्स पर यूनिट एरिया क्या था? इल्यूमिनेशन या फिर illuminance. Intensity, luminance, intensity per unit area, ये क्या होता है? समझ में आया? ठीक है, तो दैट इज ल्यूमिनेंस या फिर ब्राइटनेस। यार सिंपल सी बात है, अगर मुझे ब्राइटनेस देखनी है, ठीक है ना, अगर मुझे ब्राइटनेस देखनी है तो मैं क्या करूँगा? इंटेंसिटी पे ध्यान दूँगा, और intensity per unit area, intensity per unit area, ठीक है, इंटेंसिटी देखो तो व्हाट इज ल्यूमिनेंस या brightness, luminous intensity per unit projected area, तो I upon A cos theta, I upon A cos theta, I upon A cos theta, luminous intensity per unit projected area. तो इंटेंसिटी डन। अब तो it is defined as the luminous intensity of the lamp per unit projected area of either light source or the reflected source. ठीक है, जैसे मुझे दीवार अभी अगर मैं इस पे देख रहा हूं, ये क्या है, ये क्या है, this is what light source also. इसकी इंटेंसिटी मैंने बढ़ा दी घटा दी, तो इंटेंसिटी, और मैं किसी पर्टिकुलर मान लो ये पूरा एरिया को कंसीडर कर लिया, टेस्टिंग एरिया, तो इसे क्या बोलोगे आप, ब्राइटनेस ही तो बोलोगे। समझ में आ रहा कुछ? जैसे देखो ये क्या है, ये बेसिकली लाइट सोर्स है, ठीक है। अभी मैंने क्या किया, एक बेसिकली क्या किया मैंने, इंटेंसिटी बढ़ाई ना, तो इंटेंसिटी बढ़ाई तो लाइट ब्राइटनेस बढ़ा है नहीं बढ़ा, समझ में आ रहा है? ठीक है, देखो इंटेंसिटी कम कर दी, ब्राइटनेस कम हो गया, तो बेसिकली ब्राइटनेस, सिंपल सी बात है, ब्राइटनेस और इंटेंसिटी एक ही बात हो गई, ठीक है क्या। तो ये क्या है, लाइट सोर्स, ठीक। दूसरा, ये लाइट जल रही है, ये किसी सरफेस पे जाके रिफ्लेक्ट हुई और फिर आपके आंखों पे पड़ी, तो इसीलिए यहाँ पे दो डेफिनेशन है, इसीलिए यहाँ पे दो देखो, projected area of either light source, तो ये क्या है, light source, are the reflecting surface, ये जो दीवार देख रहे हो इस पे जो लाइट पड़ रही है that is what, reflecting surface, तो उसकी भी तो इंटेंसिटी बता सकते हो ना आप, मतलब सॉरी ब्राइटनेस, तो ब्राइटनेस इज व्हाट, कितनी ज़्यादा इंटेंसिटी है किसी पर्टिकुलर एरिया में, कितनी ज़्यादा इंटेंसिटी है वही क्या है, ब्राइटनेस है। इल्यूमिनेशन क्या है, किसी पर्टिकुलर एरिया में कितना ज़्यादा ल्यूमेंस है, दैट इज इल्यूमिनेशन, ठीक है क्या।
ठीक है। तो अब यूनिट क्या हो जाएगी? Intensity per unit surface area. Intensity की यूनिट क्या होती है? कैंडल या कैंडेला। तो candela per metre square, candela per metre square. देखो जरा, तो SI unit is what? Candela per metre square. Luminance का तो इंटेंसिटी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी का क्या होता है? कैंडेला। और एरिया का क्या होता है? मीटर स्क्वायर। ठीक है क्या? इसको, इसको और पता है क्या बोलते हैं? निट्स। ठीक है, इसको और क्या बोलते हैं? Nits. Done. Candela per metre square. और एक यूनिट और होता है, एक होता है निट्स, एक होता है निट्स, एक होता है स्टिल्ब। देखो तीन आप यूनिट याद रखोगे किसके लिए? ल्यूमिनेंस के लिए। तीन क्या, ढेर सारे हो जाएँगे। सबसे पहला क्या? कैंडेला पर मीटर स्क्वायर। दूसरा क्या? निट्स। एक याद रखोगे आप stilb, S T I L B, that is the CGS unit. This is SI unit and that is the CGS unit. CGS unit में मीटर को अपन क्या लिखते हैं? सेंटीमीटर। तो कैंडेला पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो that is what? That is stilb. ठीक है, एक यूनिट और होता है जो अभी आगे बात करेंगे, Lambert. Lambert is also unit of brightness. Lambert is also unit of brightness. ठीक है क्या? Lambert is also unit of brightness. तो क्या क्या यूनिट हो गया? ल्यूमिनेंस और ब्राइटनेस। पहले तो ल्यूमिनेंस क्या होगा या ब्राइटनेस क्या होगा? तो इंटेंसिटी पर यूनिट एरिया। ठीक है ना, कितनी ज्यादा इंटेंसिटी है वही हमें क्या बताएगा? ब्राइटनेस बताएगा। या ब्राइटनेस को और क्या बोल रहे हैं? ल्यूमिनेंस, ल्यूमिनेंस या फिर ब्राइटनेस। ओके, तो इंटेंसिटी पर यूनिट एरिया, तो दैट इंटेंसिटी का यूनिट क्या होता है? कैंडेला। तो कैंडेला पर मीटर स्क्वायर, इसको और क्या बोलते हैं? NIT या NITS। ठीक है, NIT candela per centimetre, this is SI unit and this is CGS unit, that is CGS unit. ठीक है, तो कैंडेला पर सेंटीमीटर स्क्वायर को और क्या बोलते हैं? Stilb, S T I L B. Done. और उसके बाद एक यूनिट और याद रखोगे, that is what? Lambert. Done.
लैंप एफिशिएंसी। अब देखो लैंप एफिशिएंसी क्या होता है। अ, जैसे अभी कोई बल्ब होता है ना, तो उस पे लैंप एफिशिएंसी मेंशन किया जाता है कि क्या होता है लैंप एफिशिएंसी, कि अगर आप ए, एक अगर इसको x much of lumens create करना है तो कितना वाट लेगा, इस तरीके से, ठीक है ना। चलो समझते हैं व्हाट इज लैंप एफिशिएंसी। तो लैंप एफिशिएंसी को और क्या बोलते हैं, बोलो और क्या बोलते हैं, ल्यूमिनस एफिशिएंसी। वो गलती नहीं है, ठीक है, वो वही है जो लिखा हुआ है। यहाँ पे देखो नीचे लिखा हुआ है मैंने ल्यूमिनस एफिशिएंसी, अरे बात समझ में, यहाँ पे लिखा हुआ है radiant efficiency and luminous efficiency, that is efficiency. बहुत माइनर सा डिफरेंस है, बहुत माइनर सा, इसीलिए मैंने सबको एक साथ लिखा हुआ है, ठीक है। अब जैसे कल अगर आपको याद हो तो मैंने रेडिएंट एफिशिएंसी का फॉर्मूला बताया था कि किसी ऑब्जेक्ट को आप हीट करोगे तो टोटल एनर्जी कितना वो हीट लाइट के फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है डिवाइड बाई टोटल कितना एनर्जी क्रिएट कर रहा है, टोटल एनर्जी कितना क्रिएट कर रहा है, मतलब न्यूमरेटर में क्या होगा, कितना एनर्जी कहाँ कन्वर्ट हो रहा है लाइट में, डिवाइड बाई कितना एनर्जी वो रेडिएट कर रहा है। ऐसी कुछ बात हुई थी हमारी। तो देखो जरा लैंप एफिशिएंसी क्या है, बेसिकली ये हमें ये बताता है कि the ratio of the light output from a light source, ratio of the light output मतलब विजिबल लाइट या फिर luminous flux to the power consumed, मतलब अगर एक वाट पावर कंज्यूम करेगा तो कितना ल्यूमेन से देगा, समझ में आ गया। अगर एक वाट पावर कंज्यूम करेगा तो कितना आपको ल्यूमिनस फ्लक्स देगा, यही क्या होता है लैंप एफिशिएंसी। यार सिंपल सी बात बताओ, एक बात बताओ, एक लाइट आप लाए, आप उसे इनपुट क्या दे रहे हो बताओ, Electrical Energy, पावर, वॉट ना, और आप उससे आउटपुट में क्या चाहते हो आप बोलो, लाइट तो पूरे चैप्टर का नाम है। ल्यूमिनस फ्लक्स चाहते हो आप, नंबर ऑफ ल्यूमेंस चाहते हो आप, समझ में आया कि ज्यादा से ज्यादा वो क्या करे, नंबर ऑफ ल्यूमेंस रिलीज करे ना, यही चाहते हो ना आप। तो आउटपुट अपॉन इनपुट यही तो होता है एफिशिएंसी। तो what is output? Number of luminous flux, और व्हाट इज इनपुट? इलेक्ट्रिसिटी ना, वॉट, पावर ना, बोलो हाँ या ना, ठीक है। तो given amount of electric power, visible light और luminous flux divide by given amount of electric power, तो lumens per watt, lumens per watt. अब सर इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? तो देखो यार, कई जगह जब आप चेक करोगे ना तो चारों टर्म एक ही दिखाया जाएगा, बट यहाँ पे क्या है, जब हम ल्यूमिनस एफिशिएंसी की बात करते हैं ना, तो वहाँ पे क्या होता है कि हम टोटल जो एनर्जी रिलीज हो रही है वो विजिबल भी हो सकती है और मतलब लाइट के फॉर्म में रिलीज हो रही है वो विजिबल भी हो सकती है और नॉन विजिबल भी हो सकती है। समझना जरा, एनर्जी कन्वर्ट तो हो रही है बट अब जैसे मैं बोल रहा हूँ कि 400 से 700 नैनोमीटर के बीच की लाइट हमें दिखती है, तो कहने का मतलब जरूरी, मतलब अब मान लो आप किसी पर्टिकुलर कलर की लाइट दिख रही है, पर्टिकुलर वेवलेंथ की, कुछ वेवलेंथ ऐसे भी होंगे जो विजिबल हो सकते हैं बट हो नहीं रहे हैं। समझ में आ रहा है क्या? मतलब जो हमारी हेल्प कर सकते थे देखने में बट वो कर नहीं रहे हैं। तो अगर सबको कंसीडर कर ले रहे हो तो उसको क्या बोलेंगे? ल्यूमिनस एफिशिएंसी। अगर सिर्फ उसको कंसीडर कर रहे हो जिससे कि आपका काम हो रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? लैंप एफिशिएंसी। समझ में आ गया? नॉर्मली बुक्स वगैरह में या फिर आप जब देखोगे ना, ये चारों टर्म एक ही होगा लगभग लगभग, बस इसमें एक छोटा सा डिफरेंस है कि इसमें हम किस पे फोकस कर रहे हैं, इनटू विजिबल लाइट पे। किस पे? विजिबल लाइट पे। बट इसमें क्या है, visible and non visible radiation दोनों होते हैं। This is the only difference. Numerator में इसमें सिर्फ कौन सा होता है, विजिबल। इसमें क्या होता है, विजिबल और नॉन विजिबल दोनों। क्लियर है क्या? तो विजिबल एंड इसमें क्या होगा, विजिबल, इसमें देखो सिर्फ विजिबल है।